दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Jai Academy में। दोस्तों आज हम बात करेंगे नवंबर माह के current affairs को लेकर के, जो काफ़ी महत्वपूर्ण current affairs हैं, जो आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है और आपको लाभकारी साबित हो सकता है। तो सर्वप्रथम आप अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आपको सारी अपडेट्स और महत्वपूर्ण जानकारियाँ प्राप्त होती रहें। तो चलिए हम बात करते हैं current affairs के बारे में। तो मिस यूनिवर्स 2020 का खिताब किसने जीता? तो मिस यूनिवर्स 2020 का खिताब मारिया थाटिया ने जीता, जो ऑस्ट्रेलिया की हैं। अगला पॉइंट है, विश्व रेडियोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व रेडियोग्राफी दिवस आपका 8 नवंबर को मनाया जाता है। जी हाँ जी हाँ, मिस यूनिवर्स हो मारिया थाटिया ने जीता ऑस्ट्रेलिया की, और विश्व रेडियोग्राफी दिवस 8 नवंबर को मनाया जाता है। अगला पॉइंट है आपका, किस राज्य में हजीरा घोघा के बीच रोपैक्स फेरी का उद्घाटन किया गया? तो अभी हाल ही में हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री मोदी जी ने इसका उद्घाटन किया है, जो गुजरात राज्य में किया गया इसका। तो हजीरा घोघा के बीच रोपैक्स फेरी सेवा का उद्घाटन किया गया। इसका उद्घाटन करने से दूरी जो था वो काफ़ी कम हो गई है। अगला पॉइंट है, संयुक्त राष्ट्र की सलाहकार समिति में किस भारतीय महिला राजनयिक को नियुक्त किया गया? तो विदिशा मित्रा को संयुक्त राष्ट्र की सलाहकार समिति में भारतीय महिला राजनयिक जो थी उनको नियुक्त किया गया। अगला पॉइंट है, पेरिस मास्टर्स 2020 का खिताब किसने जीता? तो डेनियल मेडवेडेव ने पेरिस मास्टर 2020 का खिताब जीता है, महत्वपूर्ण है। अगला पॉइंट है, वर्ष 2020 की रिपोर्ट के अनुसार भारत विदेशी मुद्रा भंडार में किस स्थान पर रहा? तो 2020 की रिपोर्ट के अनुसार भारत विदेशी मुद्रा भंडार में पांचवें स्थान पर रहा। अगला पॉइंट है आपका, हार्नबिल फेस्टिवल किस राज्य में मनाया जाता है? तो हार्नबिल फेस्टिवल नागालैंड में मनाया जाता है, काफ़ी प्रसिद्ध त्यौहार है वहाँ का। भारत के मुख्य सूचना आयुक्त के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? तो यशवर्धन कुमार सिन्हा को भारत के मुख्य सूचना आयुक्त के पद पर नियुक्त किया गया। किस राज्य में भारत की पहली सौर आधारित जलापूर्ति परियोजना का शुभारंभ किया गया? तो अरुणाचल प्रदेश में भारत की पहली सौर आधारित जलापूर्ति परियोजना का शुभारंभ किया गया है। ध्यान देने की जरूरत है इस पे। पीएम मोदी ने वाराणसी में कितने करोड़ रुपए की विकास परियोजनाओं का शुभारंभ किया है? तो ये उत्तर प्रदेश का current affairs है एक तरीके से। और मोदी जी ने 600 करोड़ रुपए का जो है परियोजनाओं का शुभारंभ वाराणसी के लिए उन्होंने किया था। और लास्ट पॉइंट आपका है, दुनिया का सबसे बड़ा हाथी पुनर्वास केंद्र कहाँ बन रहा है? तो पूरे विश्व का सबसे बड़ा हाथी पुनर्वास केंद्र अरुणाचल प्रदेश में बन रहा है। तो दोस्तों धन्यवाद। वीडियो आपको अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, लाइक और कमेंट ज़रूर किया करें, बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, जिससे आपको सारी अपडेट प्राप्त होती रहे। थैंक यू दोस्तों।